नमस्कार दोस्तों समस्या हैं आपकी समधान हमारा के यूट्यूब चैनल में मैं जतिन सेगल आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ दोस्तों निरंतर बाद करते चले जा रहे हैं सूरे महाराज के होचर के बारे में जोकि 16 जुलाई सन 2021 को मिथुन राशी छोड़ करके कर राशी में प्रभेश करेंगे और 17 अगत सन 2021 तक वो इसी राशी में रहेंगे तो विभिन राशी पर इसका क्या प्रभाव रहेगा इसके बारे में हम बात कर रहे हैं तो दोस्तों अब बारी है कन्या राशी के जात्कों के लिए कन्या राशी के जात्कों के लिए सूरे महाराज का बोजर उनके 11 आ रहा है तो सूरे जो है पिता या पिता तुल्य व्यक्तियों का कारक सरकार का वो कारक होते हैं और एनरजी का भी वो कारक होते हैं तो दोस्तों, 11th house जो है हमारी जनम कुल्ली के अंदर, हमारे बड़े भाई बहनों का, हमारे स्वयम कमाई हुए धन का, हमारी इच्छाओं का भी होता है। दोस्तों, पुरानी जोदिश में ऐसा बोला गया है, कि सूरे महाराज जहां पर बैठते हैं, उस घर के फलों में कुछ कमी लाती है। पुरानी जोदिश करें, अगर थोड़ा बाप इगोइस्टिक रहें, तो उनसे किसी भी प्रकार की वाद्विवाद की सितियों में आप ना पढ़ें, तो यह आपके लिए बैठर रहेगा। इसके अलाबा दोस्तों, 11th house में सूरे महाराज का गोचर बताता है, कि आप अपने से अच्छे ओदे वाले व्यत्यों के साथ आपका संपर्थ बनेगा। यानि overall में क्या होगा, कि वह बड़े बड़े लेवल के लोगों से आपकी कुछ जान पहिचान या दोस्ती होने की संभाव नहीं बढ़ जाएगी। इसके अलाबा दोस्तों, क्योंकि यह हमारे desires का भी होता है, तो आपके desires भी पूरे होने की संभाव नहीं है। इसके अलाबा दोस्तों, यदि कोई सरकार से related आपका पहले से काम अटका हुआ था, तो वो भी पूरो हो जाएगा, क्योंकि यह हमारे स्वयम कमाय वे धनका होता है, तो ऐसा भी हो सकता है, कोई government contract मिल जाए और government की तरफ से आपको लाभ प्रात हो, तो यह भी overall में आपको क साफियत तक help कर सकता है, इसके लाबा दोस्तों, क्योंकि सिंध राशी, जिसके मालिक सुर्य होते है, वो आपके 12th house में आता है, तो वो अपने से 12th आगे, तो ऐसे में ऐसे वेक्तियों के लिए बहाँ फायदा यह होता है, कि कई वर विदेशों से भी कुछ खुशकवरी इनको मिलती है, यहां कि देशों से भी कुछ लाब की संभावना है, उनके लिए बन जाती है, इसके लाबा दोस्तों, सूर्य महाराज की एकी दृष्टी होती है, 7th, तो 7th दृष्टी उनके 5th house के आईगी, तो 5th house आपकी बुद्धी विद्यागा है, तो ऐसे में क्या हो तो उस प्रकार के लिए भी आप काफी एनर्जेटिक रहेंगे, और क्योंकि हमारी गुद्धी विद्याग संतान का ये कॉलम होता है, 5th house, तो आपकी संतान भी काफी एक तक एनर्जेटिक रहेगी, प्लस उनके अंदर भी कुछ गुस्से की प्रवर्तियां आ सकती है, तो क्योंकि 5th house हमारे love affairs का भी होता है, तो उसमें भी जो है कही ना कहीं, आपके जगडे होने की संभावने बनेगी, तो उसका सबसे बड़िया तरीका है, केवल अपने गुस्से को यदि आप काभू रखेंगे, तो आप काफी अक्तर अच्छी चीजों को आप अचीव कर पा यदि वो पहले से अच्छे नक्षत्राज में है, तो definitely यह हमें अच्छा गोचल का फल मिलता है, यदि वो पहले से negative नक्षत्राज में होगी, यानि star lord, sub lord, sub sub lord combination अच्छा नहीं चल रहा होगा, तो वो हमें उतना फल प्राप्त नहीं हो पाता, पर तोस्तों जैसा मैंने में हमेशा बोला कि जोतिश कभी डराने के लिए नहीं बनाया गया, एक चीज़ हमेशा से बोलता है और बोलता रहोगा, कि astrology is a divine science, no one can change your destiny, but yes you can balance the things, यानि जोतिश एक दिव्य विज्ञान है, भागया आपका कोई नहीं बदल सकता, परन्तु हाँ आप अपने जीवन में होने पुंदली का बेशिलेशन करवाएं, यह सबसे बड़ी आए रहेगा कि वो हर अभीवार को गेहूं या गुड या घडी का दान किसी गरीब जरूरत मंद को यदि वो करते चले जाएंगे, तो भी उनके लिए अच्छा होता चला जाएगा, बाकी मेरी शुब काम नहीं, कन एड़ी जाएगा, आएगा, बाकी मेरी शुब काम नहीं, कना दाता चला जाएगा, तो भी जू फसे बड़ी जाए बाकी मेरी, जात है इए ध्यांवाओाना शवार्शन कर्म में, ऑला देख